ओम शांति आज 4 दिसंबर 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं और आज बाबा हम सबको वशीकरण मंत्र दे रहे हैं मन को वशीकरण करने का मंत्र है चुप रहकर बाबा को याद करना मन मनावव हो जाना यही माया जीत बनने का आधार है माया जीते जगत जीत बनना है चुप रहकर एक बाबा को याद करना है जब आप शांति में रहकर बाबा को याद करते हैं तो आत्मा शक्ति शाली बनती है बड़ी रमनिकता भरी बात बाबा ने सुनाई कि मैं तुम बच्चों के लिए भूला ग्रहा खूं मैं जब आता हूँ तो मैं तुमसे कखपन लेकर तुम्हें राजाई देता हूँ मैं स्वयम तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ जिससे आप राजाउं का राजा बनते हो और मैं आपको कहता हूँ जो भी ये पांच विकार हैं मुझे दे दो बादिशाही ले लो बाबनी का ऐसा भोला ग्रहक आपने पहले कभी नहीं देखा होगा वैसे कहते हैं कि हे भगवान मुझे ऐसा ग्रहक मिलाना जो बुद्धी का कमजोर हो और धन अधिक हो तो वावनी का इस समय मैं तुम बच्चों को तृष्टी के आधी मध्यांत का ज्यान देकर त्रिकाल दर्शी बनाता हूँ भगती में जिसे आप बुलाते थे ज्यान मारग में मैं सक्ते ज्यान देकर तुमें त्रिकाल दर्शी बनाता हूँ तुम बच्चों को कोई भी वहयात बाते नहीं करनी है, आपस में ज्ञान की लेंदेन करनी है, ज्ञान रतन जो प्राप्त होते हैं, एक-एक रतन लाखोर वियों का है, जब आप उसे जीवन में ले आते हैं, तो जीवन बहुं मुल्य बन जाता है, इनको लिखने का भी शोक खोना चाहिए अर्थात अपने पास अच्छे पॉइंट्स लिखो और जब कभी देखो स्थिती थोड़ी ऊपर नीचे है तो उन्हें रिवाइस कर लो याद दिलाया बाबाने मैं तुम बच्चों का पिता शीक्षक और सत्गुरू हूं भगती में तुम गाते थे तुम मात पिता हम बालक तेरे इस समय में आकर तुम बच्चों की पालना करता हूं तुम्हें विश्व का मालिक बनाता हूं सुमते हैं बाबा की मदर बूल बाबने का मीठे बच्चे सत्गुरू का सहज वश्चिकरन मंत्र तुम्हें मिला हुआ है सत्गुरू का सहज वश्चिकरन मंत्र तुम्हें मिला हुआ है चुप रहकर मा में कम याद करो यही माया को अधीन करने का महा मंत्र है कोशने श्व बाबा ही सबसे भोला ग्राहक है कैसे? बाबा केते बच्चे तुम्हारे पास देह सईत जो भी पुराना कचड़ा है वो मैं ले लेता हूँ सोभी जब तुम मरने पर हो तुम्हारे सफेद कपड़े मरने की निशानी है तुम अभी बाबा पर बली चड़ते हो बाबा 21 जनम के लिए तुम्हें माला माल कर देते हैं अभी आप बली चड़ते हो बाबा 21 जनम के लिए माला माल कर देते हैं भक्ती मारग में भी बाप सब की मनो कामनाई पूरण करते हैं ज्यान मारग में भी स्रिष्टी के आदि मध्यंत का ज्यान दे तुरिकाल दर्शी बनाते हैं गीत है भोले नात से निराला कोई और नहीं गोरी नात से निराला कोई और नहीं ओम शांती बच्चे भोला नात के समुख बैचे हुए हैं व्यापारी लोग कहते हैं, ऐसा कोई मत्त का मूरा, कम बुद्धी वाला भोला हो, जो हजार दो हजार का माल लेकर, हमें खूब धन देकर जाए, ये भगवान, हमें ऐसा ग्रहक मिलाओ, अब भोलानात बाप आकर, बच्चों को आदी मध्य अंत का राज समझाए, त्रिकाल तरशी बना रही है, मेरे जैसा ग्रहक कभी आपको मिल सकता है, तुम उनको अरपन करते हो, भगती मारग में बहुत महिमा करते हो, भोलानात की महिमा होती है, तुम मात पिता हम बालक ते रे, तुमरी क्रिपास से सुप घने रे, वाकर राज्योग सिखाते हैं, राजाई देते हैं, बाप को कहते हैं, ये जो पुराना कच्रा है, वो हम आपके उपर बली चड़ाते हैं, आप हम एक किस जनम के लिए माला माल करते हो, सराफ होते हैं न, मट्टा सटा करते हैं, कमीशन लेते हैं, ये भी कहते हैं, कच्रा जो भी है, देह सैत, मैं तुम्हारा लेता जब तुम मरने पर हो, या तुम ब्रह्मा को मारे हो के कपड़े भी सफेद हैं, जैसे कि तुम मरे पड़े हो, आपके कपड़े भी सफेद हैं, जैसे कि तुम मरे हुए हो, मरने वाले पर हमिशा सफेद चादर डालते हैं, कोई भी दाग ना हो, इस समय सब को माया का काला दा लेता है, इसमें तत्व आदे सब आजाते, बावबैट समझाते, यह तुम्हारा राज योग है, राज योग से स्वरग में राजाई प्राप्त करनी है, तुम राजाऊं का राजा बनते हूं, नाराणी नशा रहता है। नर्से नारायन बन जाते, लक्ष्मी नारण का राज्य होता है सत्यों में, जरूर मुझे अंत में आना पड़े, इस समय भगती मारग, भगती में तुम ढूरते रहते हो, भगतों का रखवाला है भगवान, भगती का फल आकर देते हैं, सब भगत तो हैं, प्रंतु सबको ए दुनिया में किसी को पता नहीं, भगवान आया हुआ है, राज्योग सिखाने, समझतें कि वो द्वापर में आया, अब राज्योग सिखाया, कब राज्योग सिखाया, ये उनको पता नहीं, फिर वो नर्से नारायन कैसे बन जाते हैं, अभी बाबा तुमें राज्योग सि इस मंत्र से बहुत आमदनी है, ये माया को अधीन करने का मंत्र है, माया जीत, जगत जीत, भक्ती मारगवालों का है, मन जीते जगत जीत, इसके लिए वैं हठियोग आदी करते, सो भी जगत जीत बनने के लिए नहीं करते, वैं तो मुक्ति के लिए करते, बाबा कर कहते, फलाने धरम का हूँ, फलाना हूँ, इस सब बातें भूल कर अपने को आत्म समझ, मामेकम याद करो, सर्वधर्मान परितज्य, मामेकम शर्णम रज, मेरी शर्ण में आ, मैं तुझे सब पापों से मुक्त कर दूँगा, बस मैं जो मत दे रहा हूँ, उस पर चलो, बाकी अब तक जो अनेक मतों पर चलते आए, उन सब की मत छोड़नी पड़े, तो तुम्हारा ज्यान बिलकुल नया हो गया, समझते इनकी बाते तो नई है, तुम बच्चे जब किसी को भी समझाते हो, पहले उनकी नबस देखनी होती है, सब के सामने एक जैसी बात नहीं करन मनिश्यों की हैं अनेक मते, तुमारी है एक मत, प्रन्तु नंबरवार, जो अच्छा योग में रहते हैं, धारणा करते हैं, वो जरूर अच्छा समझाएंगे, कम धारणा वाले कम समझाएंगे, कोई भी हो उनको एक ही सिंपल बात बताओ, बले गरस्त वरवार में रहो, प्रन्तु कमल फूल समान, परिगर गरस्त में रहो, कमल फूल समान, तुम्हें मालूम है, कमल के फूल को बाल बच्चे बहुत होते हैं, मिसाल भी उसका दिया जाता, बाप को भी बाल बच्चे तो बहुत है, कमल का फूल खुद पानी के उपर रहता, बाकि बाल बच्चे नीचे रहते हैं, ये मिसाल बहुत अच्छा है, बाबा कहते हैं, गरस्त वयवार में रहो, लेकिन पवित्र रहो, ये बात हो गई पवित्रता पर, सोबिस अंतिम जनम के लिए पवित्र रहे, मामे कम याद करो, रचना की पालना जरूर करनी है, नहीं तो हटियोग हो दुनिया में पवित्र बहुत रहते हैं, बाल ब्रमचारी तो दीशम पितामा मिसल हो गया, अच्छा बाल ब्रमचारी वो जो इस्ते पुरुष दोनों इकठे रहे, पवित्र रहते हैं, गंधर्वे विवाकी चर्चा शास्त्रों में भी है, प्रम्तु कोई जानते नहीं, ये तो बाबा ही समझाते हैं, बाबा केते बच्चे, काम चिता के बदले, ज्यान चिता का हतियाला बांदो, कैसा अच्छा काम तुम रामन करते हो, परतिग्या करनी है, पवित्र रहने की, एक दो को सावधान करते, तुम दोनों स्वर्ग में चले जाएंगे, यहां तुम निकठे पवित्र रहके दिखाते हो, इसलिए तुम बड़ा उच्पद ले सकते हो, घर गरस्त में रहते हैं, पवित्र रहते हो, इसलिए उच्पद ले सकते हो, मिसाल दिया जाएगा न, ज्यान चिता पर बैठ स्वर्ग में जाकर उच्पद पाते हैं, इसमें हिम्मत है बड़ी अगर पक्के हो चलते रहें तो पद बहुत उचा है फिर सर्विस पर भी मदार है जो बहुत सर्विस करेंगे प्रजा बनाएंगे वो अच्छा पद पाएंगे बाबा ममा भी बाबा ममा खूब सर्विस करते हैं उसे भी उच चले जाना चाहिए रंतु बाबा केते ये दोनों क्रिश्चन अगर आपस में मिल जाएं तो विश्व के मालिक बन जाएं ऐसा जोड़ा कोई निकले जो माबाप से उचा जाएं सो है नहीं जगत अंबा जगत पिता ही नामी ग्रामी हैं इन जैसी सर्विस कर नहीं सकेंगे ये निमित बने हुए हैं इसलिए कभी हार्ट फिल नहीं होना चाहिए मम्मा बाबा हमारे निमित बने हैं हमें भी पुर्शाथ करके उन जैसा बनना है दिल शिकस्त नहीं हुएं अच्छा ममा बाबा जैसा नहीं तो सेकिंड नमबर तो बन सकते हो सर्विस पे मदार है प्रजा और वारिस बनाने हैं ये अपनी आते हैं नई, नई दुनिया रचनी के लिए जरूर बाबा को आना पड़े, वो ही रच्यता है, वो तो कह देते वो नाम रूप से न्यारा है, प्रन्तु ऐसा है नहीं, उनका भी कोई दोश नहीं, तक्दीर में हो तो समझे, बहुत आते हैं, जो समस्ते भी हैं, कि बात तो वरूबर ठीक है, कोई कहिए आत्मा का नाम रूप नहीं है, तब आत्मा नाम किसका पड़ा, आत्मा नाम तो है ना, तुम सबको बोलो ये राज योग है, परम पिता परमात्म संगम पर आते हैं, राज योग जरूर संगम योग पर सिखाएंगे, तब ही पतित को पावन बनाएंगे, तो यहां की बाती न्यारी है, बाबा के ते सिरफ अपने को आत्मा समझो, बाबा के पास जाना है, इसमें प्रश्न पूछने की बात नहीं, कहते भी हैं हमारी आत्मा को ना दुखाओ, ये पाप आत्मा है, ये पुन्ने आत्मा है, आत्मा के लिए कोई कहना स तके उनका कोई रूप नहीं होता विवेका नंद जब रामकृष्ण के सामने बैठे तो उनको सक्षतकार हुआ देखा लाइट आई जो मेरे में परवेश होई ऐसी कुछ बात बताते हैं तुम बोलो हमारा है राज योग इसमें देह सईत देह के सब मित्र समन्यों को भूलन होता है हम आत्मा उनके बच्चे हैं आपस में ब्रदर हुड हैं अगर सभी फादर हो जाते तो फादर ही फादर को प्राथना करते अभी हम राज योग सीख रहे हैं यह राजाओं का राजा बनने का योग अभी तो राजाई है नहीं तो समझाना है शांती में रहेकर श्र बाबा महाजयोती को चमकते वो इस्वरूप से देखे उनसे निकलता प्रकाश मुझे में समा रहा है बावनी का चुप रहकर शान्ती में शिव बाबा को याद करना है अपने को शरी से न्यारा समझते हैं आत्मा कहती मैं एक शरी शोर दूसरा लेती हूँ तो नौलिज के संसकार आत्मा में रहते हैं अच्चा वा बुरा संसकार आत्मा में है आत्मा अंदरलेप नहीं ये समझाना है आत्मा पुनर जनम में आती है घड़गडी ओर्गन्स लेना पड़ता आत्मा स्टार है भृकुटी के बीच में रहती है आत्मा का सक्षतकार हुआ तो उसने समझा इन में इतनी ताकत है जो मुझे आत्मा का सक्षतकार कराया अब आत्मा तो भृकुटी के बीच में रहती है सक्षतकार किया ना किया फरक्या रहा आत्मा खुद कहती मैं स्टार हूँ, मैं सितारा हूँ, चमकता हुआ शांती का सितारा, मेरे में 84 जनमों का पार्ट है, अगर 84 लाग जनम हूँ, तो इतने संसकार हूँ, जो पता नहीं क्या हो जाए, जो रासी जनम मान सकते हैं, जो रासी लाग तो मान ना सके, अभी हम पावन बन रहे हैं, बाबा ने हमें नर से नाराइन बनने के लिए पवित्र बनाया है, यह बहुत अच्छा नशा चाहिए, तुम्हें कोई से भी डिबेट करनी की दरकार नहीं, बहसादी नहीं करनी, दे कि बाबा ने कहा, मामी कम याद करो, और दूसरा फर्मान है, गरस्त वैवार में कमल फून समान, पवित्र रहो, योग अगनी से पाप नाशोंगे, भगवान वाच है, भगवान भी परमात्मा है, उनको भी स्टार कहेंगे, बहुत पॉइंट्स हैं, एक समय नहीं निकल सक आसामी देखके युकती से उठाना है, धिरे धिरे बाबा समझाते सारी बाते, आसामी देखकर युकती से उठाना है, बोलो हम भी शास्त्र पढ़ते हैं, रंतु बाबा का फर्मान है, सब को भूल मामे कम याद करो, वो है निराकार, आत्मा को तो सम मानेंगे, विवेका अन्दवाले भी मानेंगे, आत्मा तो सभी में है, जरूर उनका बाब होगा, जिसे परम, पिता, परमात्मा कहा जाता, इस सब पॉइंट्स हैं, ये सिमरन करने से सदाव पॉइंट्स मिलती रहेंगी, स्टीमर भरता रहेगा, ये भी जैसे अविनाशी ज्यान रतनों का व लिखने का बहुत शोक होना चाहिए, ये ज्यान दतन है, इने धारन करने का, लिखने का बहुत शोक होना चाहिए, अच्छी तरह से सबको समझाना है, आत्मा तो सभी में है, उसका नाम रूप नहीं है, ऐसे तो कहनी सकेंगे, आत्मा का रूप है तो परमात्मा का क्यों न बाबा तो सर्विस पे इनाम देते हैं, जो बच्चे सेवा करते हैं, बाबा तो पुरुसकार देते हैं, कितना श्रंगार कराते हैं ज्यान रतनों का, हम यहां के पदम पती नहीं बनना चाहते, हमें चाहिए विश्व की बादिशाही, हमें चाहिए भविश्य स्वरग की बा नमस्ते, रुहानी बच्रों की रुहानी बाब तेदा को आद प्यार नमस्ते गुड मॉर्निग शुक्रिया बाबा, शुक्रिया आज के सार से पहले मातेश्वर जी के महवाख के सुनेंगे परमात्मा की सद्धकती करने की गत्मत परमात्मा ही जानता है तुम्हारी गत्मत तुम ही जानो, अब ये महिमा किसकी यादगार में गाते हैं? ये कि परमात्मा की सदगती करने की जो मत है, वो तु परमात्मा ही जानता है, मनुष्य नहीं जान सकता, मनुष्य की सरफ इच्छा रहती है, ये में सदा के लिए सुख चाहिए, मगर वो सु कैसे मिले? जब तक मनुष्य अपने पांच विकारों को भस्म कर करम अकरम ना बनाई, तब तक वो सुख नहीं मिल सकता, क्योंकि करम अकरम विकरम की गती बहुत गहन है, जिसको सिवाई परमात्मा के, कोई मनुष्य आत्मा उसकी गती को नहीं जान सकता, जब तक परमात् नहीं गती नहीं सुनाई तो तब तक जीवन मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती इसलिए मनुष्य कहते तेरी गत्मत तुम ही जानो इनकी सद्गती करने की मत वो परमात्मा के पास है कैसे करम को अकरम बनाना है यह शिक्षा देना परमात्मा का काम है मारकि मनुष्य को तो ये ज्ञान नहीं है, जिसका वो उल्टा कारे करते रहते मनुष्य का पहला फर्ज है, अपने कर्मों को सुधारना, तब मनुष्य जीवन का पूरा लाब उठा सकेंगे बहुत सुंदर बात ममा ने समझाई, सबसे पहले सुधारना ये हमारा काम है, तब जीवन का पूरा पूरा लाब उठा सकते हैं ज्यान रतनों से सदा भर पूर रहना है अपने नराइनी नशे में रहना है वहयात बाते किसी से नहीं करने और शदिदी बननी का अभ्यास करना है ज्यांदतन जो मिलते हैं उन पे विचार सागर मंतन कर स्वेम में धारण करना है ज्यांदतनों से सदा भरपूर रहना है अपने नराणी नशे में रहना है वाहियात बाते किसी से भी नहीं करनी और शदिदी बनने का भ्यास करना है वेरी वेरी स्पेशल वरदान दुआ और दवादवरा तन मन की बिमारी से मुक्त रहने वाले सदा संतुष्ट आत्माभव कभी शरी बिमार भी हो तो शरी की बिमारी से मन को डिस्टर्ब नी करो सदा खुशी में नाचते रो तो शरी भी ठीक हो जाएगा मन की खुशी से शरी को चलाओ तो दोनों एक्सरसाइस हो जाएंगे खुशी है दुआ, एक्सरसाइज है दवाई, तो दुआ और दवा दोनों से तन्मन की बिमारी से मुक्त हो जाएंगे खुशी से दर्द भी भूल जाएगा, सदा तन्मन से संतुष टहना है तो जादा सोचो नहीं अधिक सोचने से टाइम बेस्ट होता है और खुशी गायब हो जाती है कभी शरी बिमार भी हो तो शरी की बिमारी से मन डिस्टर्ब ना हो, सदा खुशी में नाचते रो तो शरी भी ठीक हो जाएगा, मन की खुशी से शरी को चलाओ, तो दोनों एक्सरसाइज हो जाएगी खुशी है दुआ, एक्सरसाइज है दवाई, तो दुआ और दवा, दोनों से तन्मन की बिमारी से मोक्त हो जाएगे खुशी से दर्द भी भूल जाएगा सदा तन मन से संतुस्ट रहना है तो ज्यादा सोचो नहीं अधिक सोचने से टाइम वेस्ट होता है और खुशी गायब हो जाती है भावा ने बहुत सुंदर महमंत्र दिया ज्यादा सोचो नहीं ज्यादा सोचने से टाइम वेस्ट होता है खुशी भी गायब हो जाती है स्लोगन है विस्तार में भी सार को देखने का अभ्यास करो तो स्थिती एकरस रहेगी देहे विस्तार है इसका सार है जोती बिंदु आत्मा उसे देखने का अभ्यास करो तो सिती एक रस रहेगी आज हम वाइदा करेंगे कि हम तन मन से स्वस्थ संतुष्ट आत्मा है कुछ भी हो जाए शारिरिक व्याधी मन की खुशी को न चीने मैं तन मन से सम्पूरण स्वस्थ हूँ रोग मुक्त हो ब्रिकुती सिहासन पर अपने जोती बिंदू स्वरूप को देखे चमकता हुआ स्वरूप जो संतुष्टता से भरपूर है खुशी से भरपूर है बाबा की पवित्र किरणी मेरे तन को भी स्वस्थ कर रही है मन को दुरूस्थ बना रही है खुशी से बरपूर कर रही है रोग की जिनता क्यों करें आया है चला जाएगा खुशी मेरी संपत्ती है मैं खुश हूँ संतुष्ट हूँ प्यारे बाबा आपका शुक्त है शुक्त है और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यान होती